हेलो फ्रेंड्स दोस्तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल परणी टेकन फाइन्स में एक बाफ फिर से स्वागत है दोस्तो अक्सर बिजनेस के शुरुआत में सबसे ज़्यादा प्रोब्लम पैसो की आती है कई बार तो पैसो की कमी के कारण अच्छी शुरुआत के बाद भी बिजनेस बंध हो जाता है दोस्तो आज हम आपको ऐसे पास तरीकों के बारे में बताएंगे जिनके मदद से आप बिना पैसो या कम पैसो के साथ बहतरिन बिजनेसमेन बन सकती है दोस्तो इसके लिए आप हमारा ये वीडियो पूरा देखे दोस्तो अगर आपने हमारे यूट्यूग चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लिस उसको सब्सक्राइब कीजिए और अपने सबी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लेटेस्ट वीडियो के लिए साथ में दिया गया बैल आइकन प्रेस कर लीजिए अक्सर बिजनेस के शुरुआत में सबसे जादा प्रूबलम पैसो की आती है कई बार पैसे की कमी के कारण अच्छी शुरुआत के बाद भी बिजनेस बंद हो जाता है हाला कि हम आपको ऐसे पास तरीकों के बारे में बताएंगे जिनकी मदद से आप बीना पैसो या बस थोड़ी पुझी के साथ मेतरिन बिजनसमेन बन सकते हैं मतलब आप बीना पैसो के भी बिजनस शुरू कर सकते हैं रोचक बात यह है कि आपको किसी से पैसे उधार लेने की भी जरूरत नहीं बढ़ेगी बस कुछ छोड़ी छोड़ी स्टेप फोलो करने होंगे नोट यहां हम आपको जो तरीके बताएंगे जिसमें आपको अपने घरेलों इंफ्रास्रक्चर जैसे इंटरनेट कंप्यूटर या अपनी स्किल को यूज करना है अगर ऐसा बेसिक स्टक्चर या स्किल है तब ही आप इन पैसे से पैसा बनाने के इन तरीकों को यूज कर पाएंगे तरीका नंबर वन जिस काम में माहिर है उससे जूड़ा प्रोडक्शन करें खास कर क्रियेटिव चीज़े क्या होगा लागत कम होगी और मार्जिन पाच गुना हो जाएगा इसे ऐसे समझें अगर आप बिजने शुरू कर रहे हैं तो इस बात का खास ख्याल रखें कि आप किस चीज़ का प्रोडक्शन कर रहे है आप ऐसे किसी चीज़ का प्रोडक्शन करें जिसकी लागत बहत कम हो और ये चीज़े बाजार में पाच गुना जादा कीमत पर भी के कोशिश करें कि इन चीज़ों को घर में ही बनाया जा सके और इसके लिए जरूरी चीज़े घर पर ही मिल जाए इसमें हैंडमेड और और और्गनिक गूट के अलावा वच्चों के खिलोने और ज्वैलरी और लड़की के समान शामिल है आप इने एबेज, मार्केट, इबेज ऐसी वेबसाइट पर भी बेज सकते हैं तरीका नंबर टू चीज़ों की रिसेलिंग क्या होगा बिना प्रोडक्शन लागत के जो भी पैसा आएगा वह आपकी अर्निंग होगी इसे ऐसे समझे, अगर आपको लगता है कि आप क्रियेटिव परसन नहीं है और कुछ भी नहीं बना सकते तो आपके लिए बिना पैसो के बिजनस का दुसरा उप्शन भी है आप पहले से बनी चीजों की रिसेलिंग करें, इसके लिए आप डॉप शोपिंग पर अपना एक ओनलाइन स्टोर बनाए, इसके बाद आप डॉप शोपिंग से जूड़ी कंपनियों के साथ साजेदारी करें आप ओडर ले और ये कंपनिया आपको प्रोड़क्ट प्रोवाइट कराएगी, आप शोपिफाई वेबसाइट पर इस बात की ज़्यादा जानकारी हासिल कर सकते हैं तरीका नमबर थ्री, अपनी सर्विस बेचे, क्या होगा, बिना किसी प्रोड़क्शन लागत के जो भी रकम आएगी, वह आपकी कमाई होगी इसे ऐसे समझे, अगर आपके पास पैसे नहीं हैं, तो आप अपनी सर्विस बेच कर भी बिजनस कर सकते हैं कुछ सर्विस आप डिग्री लेने के बाद भी दे सकते हैं, और कुछ स्किल के अधार पर, उधारन के लिए आप डोक्टर की डिग्री हासिल करने के बाद, मरीजों को कर्लिटेशन देकर पैसे कमाते हैं वही दूसरी और टूशन पढ़ाने, ट्रांसलेशन करने जैसे कामों में आपकी स्किल है, तो आप पैसा कमा सकते हैं, इसमें कोई लागत भी नहीं है तरीका नमबर फोर, ओनलाइन सर्विस देना, क्या होगा, अगर आपके पास कम्प्यूटर पहले से है, तो सिर्फ इंटरनेट के थोड़े से पैसों में बिजनस खड़ा हो जाएगा इसे ऐसे समझे, यह बिजनर बिना पैसों के शुरू नहीं हो सकता, लेकिन कम्प्यूटर और इंटरनेट है तो आप इसे शुरू कर सकते हैं, इसके तहट आप ओनलाइन टीचिंग, कॉन्टेंट राइटिंग, जैसे बहुत से काम करके पैसा बना सकते हैं तरीका नमबर फाइव, लो कोश्ट सर्विस का इस्तमाल क्या होगा, इंटरनेट पर बहुत से ओडर असानी से मिल जाएंगे, इसे ऐसे समझे, अगर आपके पास इंटरनेट है, वो ग्राफिक्स की जानकारी है, तो आप भी बिना किसी लागत के बिजनर्स कर सकते हैं इंटरनेट पर ऐसी बहुत सी वेब साइट है, जो लोगों डिजाइन करवाने समेथ, बहुत से काम करवाती है, इसके लिए वह तीन सो से तीन हजार उपे का ओफर करती है दोस्तों अगर आपको इस से रेलेटिड हमसे कुछ हो जाना है, तो आप कमेंट बोक्स में कोशन डाल कर पूछ सकते हैं थेंक्स फॉर वोचिंग